नमस्कार दोस्तों, तो अगर मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें कि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो आज हम आप लोग के साथ शेयर करेंगे कुकर का चिकन, जो बहुत टेस्टी होता है। तो इस तरह से आप लोग कुकर का चिकन बनाइए जैसे मैं बना रही हूँ, बहुत अच्छा लगता है। तो कुकर का चिकन देखिए कितना टेस्टी हुआ है, आप लोग को हम सर्व करके दिखाते हैं। देखिए पूरा मसाला लटपट एकदम टेस्टी सा हुआ है। तो कुकर चिकन बनाने के लिए हम प्याज को कट कर लिए हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट लिए हैं, मसाले में लिए हैं हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और काली मिर्च। दो खड़ा लाल मिर्च लिए हैं, खड़ा गरम मसाला लिए हैं, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी। हम लिए हैं जीरा, दो तेज़पत्ता। तो सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे, मैरिनेट करेंगे चिकन को। तो बॉल में सारे चिकन को हम डाल देंगे और इसमें हम मसाला डाल करके मैरिनेट करके रख देंगे। तो मसाले में हम क्या लेंगे, सबसे पहले अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे हम और सारे अदरक लहसुन के पेस्ट को हम इसमें डाल देंगे। खूब सारा अदरक लहसुन का पेस्ट डाल करके अच्छे से मिक्स करना है चिकन को, अंदर तक मिक्स करेंगे चिकन को, ऐसे मिक्स कर लेना है। देखिए आसानी से मिक्स हो जाता है और ऐसे मैरिनेट करने से चिकन बहुत टेस्टी होता है। तो आप लोग मैरिनेट करके चिकन को बनाइए। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर, इसको भी मिक्स करेंगे। डालेंगे हम मिर्ची पाउडर, इसको भी मिक्स करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके साइड में रख देंगे सेट होने के लिए। चिकन जब तक हमारा मैरिनेट हो रहा है तब तक हम चूल्हे पे चढ़ाएंगे कुकर। हम प्याज को फ्राई कर लेते हैं तब तक। कुकर में डालेंगे सरसों का तेल। कुकर गर्म हो गया है तो सरसों का तेल इसमें ऐड करते हैं। इसमें हम डालेंगे खड़ा जीरा, दो तेज़पत्ता और खड़ा गरम मसाला, सभी को हम डाल देंगे। तो ये चिकन बहुत अच्छा होता है, बहुत टेस्टी लगता है। गोल्डन ब्राउन कर लेंगे हम खड़ा मसाला को फ्राई करके।
देखिए सुनहरा कलर हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो खड़ा मसाला मेरा सुनहरा हो गया है। अब इसमें हम प्याज को ऐड करते हैं। देखिए पक गए ये अंदर तक। हमने हम प्याज डाल देते हैं, कटा हुआ प्याज। कुकर का चिकन बहुत अच्छा लगता है। इसको हम प्याज को डाल दिए, अब अच्छे से चला करके पकाते हैं। चलाते हुए पकाएंगे और इसको हम ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। देखिए कितना अच्छा प्याज पक रहा है। इनको हम ढक देते हैं थोड़ी देर के लिए। फिर हम थोड़ी देर के बाद इनको चलाएंगे। तो चला लेते हैं प्याज को। देखिए प्याज भी मेरा गोल्डन होने लगा है। प्याज भी अच्छे से गोल्डन हो गया है। प्याज को भी हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे। कुकर में प्याज को ज़्यादा नहीं पकाया जाता है। अब इसमें हम डालेंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। तो मैरिनेट किया हुआ हम चिकन इसमें ऐड करते हैं। सारे चिकन के पीस को हम इसमें डाल लेंगे और अच्छे से इसको चलाएंगे, मिक्स करेंगे प्याज में। प्याज में इसको हम मिक्स करते हैं चिकन को। देखिए चिकन को भी हम फ्राई करेंगे। अभी ढकेंगे नहीं हम, ऐसे ही फ्राई करेंगे चलाते हुए। देखिए ऊपर उठा के दिखा देते हैं आप लोगों को कितना टेस्टी फ्राई हो रहा है। अब इनमें हम मसाले का पाउडर जो रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे और उसी प्लेट में चार चम्मच के अकॉर्डिंग पानी डाल करके डाल देंगे कुकर में और चलाते हुए फ्राई करेंगे चिकन को। मसाले के साथ चिकन को अच्छे से फ्राई करना है। देखिए चिकन कितना प्यारा कलर लाया है। आप लोग को हम ऊपर दिखा देते हैं लेग पीस निकाल कर कितना अच्छा पक रहा है। देखिए तो इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक को भी हम मिक्स कर देंगे चलाते हुए। देखिए नमक भी मिक्स हो गया है। तो इन्हें हम भूनेंगे अच्छे से। देखिए कितना अच्छा फ्राई हो रहे हैं चिकन। तो ऐसे कुकर में आप लोग चिकन बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है। देखिए कितना अच्छा फ्राई हो रहा है, कलर भी कितना मस्त है। इनको ढक के हम थोड़ी देर पकाएंगे। देखिए ढक के हम पका लिए हैं चिकन को।
इनको हम चलाएंगे अंदर तक पूरा। देखिए तेल छोड़ने लगा मसाला। देखिए पास से आप लोग को दिखा देते हैं, मसाला तेल छोड़ने लगा है। तो चिकन अच्छे से फ्राई हो गया है। देखिए कितना अच्छा चिकन फ्राई हुआ है। पास में उठा के एक पीस हम दिखा दिए आप लोग को। तो इसमें हम डालेंगे इसी स्टेज पे चिकन मसाला। तो एवरेस्ट का हम चिकन मसाला इसमें डाल रहे हैं। इनको भी हम मिक्स करेंगे। कलछल से चलाते हुए मिक्स कर दिए हैं। देखिए ऐसे फ्राई करना है चिकन को खूब। जितना चिकन आप लोग फ्राई कीजिएगा उतना ही टेस्ट इसका अच्छा आता है खाने में। तो हम ढक के इनको पकाते हैं थोड़ी देर, फिर हम चला लेते हैं। देखिए और ग्रेवी के अकॉर्डिंग हम इनमें पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी के अकॉर्डिंग हम पानी ऐड कर लिए हैं। अब इनको हम ढक के थोड़ी देर के लिए पकाएंगे, जिससे ग्रेवी भी पक जाए चिकन में और चिकन भी पक जाए। ग्रेवी में उबाल आएगा तो हम बंद कर देंगे चिकन। तो देखिए चिकन को हम ग्रेवी के साथ पका लिए हैं। चिकन मेरा बन के तैयार है। अब इन्हें हम एक सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हम इन्हें सर्विंग बॉल में निकाल लिए हैं। कितना टेस्टी बना है मेरा चिकन। तो इन्हें हम सर्व करते हैं। चलिए दोस्तों देखिए अंदर तक चिकन पका है, लेग पीस मेरा टूटा भी नहीं है। तो ऐसे आप लोग चिकन बना के खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। और आप लोग को मेरा चिकन का रेसिपी पसंद आए कुकर चिकेन, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें कि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। देखिए अंदर तक चिकन पका है, एक भी पीस टूटा भी नहीं है मेरा। आप लोग को हम सर्व करके दिखा देते हैं। देखिए एक एक पीस पूरा अलग अलग है और ग्रेवी भी कितना मज़ेदार सा बना है। देखिए सर्व कर लिए हम इन्हों इनको। तो अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें। Thank you.